Hey guys, welcome to World Affairs. मैं हूं Prashant Dhawan और बिल्कुल सब्सक्राइब टू this channel. मेरी सारी वीडियोस आपको मिलेंगी on world affairs. So G20 summit 2020, पंद्रहवां G20 summit हुआ है वर्चुअली। होना चाहिए था saudi arabia के खूबसूरत शहर रियाद में, मगर because of Covid nineteen world leaders अभी भी ट्रैवल नहीं कर रहे और यहाँ पे वर्चुअल मीटिंग हुई है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए। Donald Trump, Vladimir Putin, Narendra Modi, Erdogan, various world leaders ने यहाँ पर बातचीत करी है और डिस्कस किया है वेरियस इश्यूज को। नाउ जो ये आपके सामने ग्राफिक है, इससे ये मत समझ लेना कि जो सारे देश हैं ये सब G20 में आते हैं। इस ग्राफिक में बहुत से कंट्रीज इनवाइटीज भी हैं जो हर साल चेंज भी होते रहते हैं। G20 में जो 20 देश हैं ये आपके सामने हैं। आप वैसे इस ग्रुप को देखो तो it is a massive group, almost पूरी दुनिया ही इस ग्रुप में आ जाती है। सारी मेजर कंट्रीज आपको यहाँ पर मिलेगी, जैसे कि Brazil, China, India, USA, Canada और इवन रशियन फेडरेशन। आबादी के हिसाब से अगर हम देखें तो दो तिहाई दुनिया की आबादी आपको मिलेगी G20 countries में। इकोनॉमी के हिसाब से अगर हम देखें तो ग्रॉस वर्ल्ड प्रोडक्ट का 90% है इन G20। और दुनिया के लैंड एरिया की अगर हम बात करें तो दुनिया का आधा लैंड एरिया आता है with in the G20 countries. तो ऑब्वियसली दुनिया में एक बहुत ही बड़ा ग्रुप है और एग्जाम पर्सपेक्टिव से भी ये बहुत ही इंपॉर्टेंट ग्रुप है, चाहे वो एसएससी हो, UPSC हो या फिर कोई और एग्जाम बोर्ड। G20 से क्वेश्चंस लगातार पूछे जाते हैं और इस बार भी यही हुआ था। UPSC प्रीलिम्स में ये क्वेश्चन आ गया कि बताओ जो यहाँ पर ग्रुप है ऑफ 4 कंट्रीज, इनमें से वो कौन से 4 कंट्रीज हैं जो आपको मिलेंगे G20 में। और इन द फ्यूचर भी वेरियस एग्जाम्स में आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि G20 से रिलेटेड सवाल आएंगे। ना क्वेश्चन ज्यादातर आते हैं इन पॉइंट्स के हिसाब से। होस्ट कंट्री यहाँ पर कौन था, इनवाइटीज कौन थे, थीम यहाँ पर क्या था। तो थीम से रिलेटेड ही आपसे मैं सवाल पूछूंगा जिसका आंसर आपको मिलेगा वीडियो के एंड में। 2020 रियाद समिट का जो थीम है ये क्या है, आपके सामने ऑप्शंस हैं realising opportunities of twenty first century for all, G20 united against Covid pandemic, standing up against inequality या फिर the global economic recovery led by G20। सब लोग इस क्वेश्चन को अटेंड करो in the comment section below. I will tell you the right answer in the end. So discuss करते हैं इस टॉपिक के बारे में। A lot to know, a lot to discuss as always, but before we begin, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो आईआईटी हो, गेट हो, UPPSC, MPPSC, railways, Unacademy के कोर्सेज आप परचेज कर सकते हैं Unacademy की ऐप से या फिर Unacademy वेबसाइट से। जो यहाँ पर ओरिजिनल प्राइसेस हैं ये पे मत करिएगा। यूज द कोड PD10 और आपको मिलेगा सीधा 10% डिस्काउंट। यहाँ पे आप देख सकते हैं किस तरीके से प्राइसेस कम होंगे वेरियस एग्जाम्स के कोर्सेज में अगर आप यूज करते हैं कोड PD10। और पेमेंट करने के भी यहाँ पे बहुत से मेथड हैं, UPI, net banking, credit card. और आपको अगर पीडीएफ चाहिए बाय द वे मेरी सारी वीडियोस की, तो ज्वाइन करिए Telegram app. Google Play Store में ये ऐप है, इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं और यहाँ पे बस सर्च करिए धवन सर और ये जो चैनल है ज्वाइन कर लो, जहाँ पर ऑलमोस्ट 1,80,000 अब लोग यहाँ पे आ चुके हैं और सारी वीडियोस की पीडीएफ मैं यहाँ पे आपको दे दूंगा। उसके अलावा कमेंट सेक्शन में भी आपको वीडियो की जो पीडीएफ है पिंड मिलेगी।
नाउ एक बात यहाँ पे मैं क्लियर कर दूं कि जो 2021 और 22 का G20 summit है ये रीशेड्यूल कर दिया गया है। पहले डिसाइड ये किया गया था कि 2022 में इंडिया होस्ट करेगा G20 summit, मगर अब ये डिसाइड किया गया है कि 2022 का जो समिट है ये होस्ट करेगा इंडोनेशिया। इंडिया का नंबर आएगा 2023 में और इंडिया होस्ट करेगा एटीन्थ G20 summit. और अगले साल मतलब कि 2021 में अगर पेंडेमिक कंट्रोल में आ जाता है तो सारे वर्ल्ड लीडर्स इकट्ठा होंगे इटली के शहर रोम में और यहाँ पे होगा सोलहवां G20 summit. और इंडिया के लिए देखो ये समिट काफी खास बात भी है क्योंकि इंडिया ने हजारों करोड़ों रुपए खर्चने स्टार्ट कर दिए हैं to build a huge convention centre. यहाँ पे हम होस्ट करेंगे G20 summit को और यहाँ पे आप देख पाएंगे इसकी इमेज है। और यहाँ पे ना सिर्फ G20 और भी बहुत सारे जो समिट्स इंडिया में होते हैं, फॉर एग्जांपल ब्रिक्स का समिट है, बिम्स्टेक का समिट है, ये भी हम यहाँ पे होस्ट कर सकते हैं इन द फ्यूचर. अब अगर हम बात करें G20 के ओरिजिन की, तो G20 as a group form हुआ था 1999 में। 20 जो सर्वश्रेष्ठ बड़ी इकोनॉमीज हैं इनको इकट्ठा लाया गया और एक ग्रुप फॉर्म कर दिया गया। मगर जो इनके समिट्स हैं, जो प्रॉपर तरीके से जो इनकी कोऑर्डिनेशन होती है आज के समय वेरियस इश्यूज को लेकर, ये शुरू हुई थी 2008 में। इससे पहले G20 का ज़्यादातर जो फोकस था it was only on financials and economy. और जो पहला G20 summit था, यहाँ पे आप देख पाएंगे ये इसकी एक हिस्टोरिक फोटो है। यहाँ पे है उस वक्त के Indian PM doctor Manmohan Singh, Erdogan तभी टर्की को रूल कर रहे थे, जॉर्ज डब्ल्यू बुश यहाँ पे, एंगला मर्कल और फ्रांस के उस वक्त के प्रेसिडेंट निकोलस सार्कोजी। और यहाँ पे आप देखोगे लिखा हुआ है summit of financial markets and the world economy. तो 2008 में डिसाइड किया गया कि G20 सिर्फ इकोनॉमी और फाइनेंशियल्स तक सीमित नहीं रहेगा। अब यहाँ पे हम बात करेंगे गवर्नेंस की, हेल्थ की और इवन इक्वालिटी की। नाउ G20 कंट्रीज में हर बार देखा जाता है कि जो G20 कंट्रीज हैं ये तो पार्टिसिपेट ऑब्वियसली यहाँ पर करेंगी, उनके अलावा उसके अलावा कई कंट्रीज को यहाँ पे इन्वाइट किया जाता है और वो भी यहाँ पर पार्टिसिपेट करती है। मगर जो ये इन्वाइटी कंट्रीज हैं हर साल चेंज भी होती हैं। तो इस साल जो इन्वाइटेड गेस्ट थे G20 summit में ये थे जॉर्डन के राजा अब्दुल्ला द सेकेंड, रवांडा के प्रेसिडेंट पाउल कगामे, सिंगापुर के प्राइम मिनिस्टर, स्पेन के prime minister Pedro Sanchez. By the way मैं आपको ये बता दूं कि बहुत ही लंबे समय से स्पेन ऑलमोस्ट एक परमानेंट गेस्ट इन्वाइटी ही बन चुका है G20 का। काफी बार मीडिया में, आर्टिकल्स में इनफॉर्मल तरीके से कहा जाता है कि G20 नहीं है, एक्चुअली G21 है, क्योंकि स्पेन की पार्टिसिपेशन तो आपको हर साल ही दिखेगी। मगर ऑफिशियली एग्जाम पेपर में हमेशा G20 ही लिखना, Spain is still a guest member. और बाकी जो इन्वाइटेड गेस्ट थे उसमें आप देख सकते हैं स्विट्जरलैंड के रिप्रेजेंटेटिव, यूएई और इवन वियतनाम के प्राइम मिनिस्टर को भी यहाँ पर बुलाया गया। Now since Saudi Arabia G20 summit को होस्ट कर रहा था इस बार और G20 की प्रेसिडेंसी भी आज के समय है सऊदी अरेबिया के पास। बाय द वे G20 के कोई हेडक्वार्टर्स नहीं है, तो सऊदी अरेबिया सिंस आज के समय प्रेसिडेंसी संभाल रहा है, तो G20 summit में किन इश्यूज पर बातचीत होगी ये भी तय किया सऊदी अरेबिया ने। हालांकि बातचीत और इश्यूज पर भी हो सकती है, मगर मेन जो टॉकिंग पॉइंट्स होंगे वो होंगे इन इश्यूज को लेकर, empowering people, सेफ गार्डिंग द प्लैनेट मतलब कि एनवायरनमेंट रिलेटेड, और उसके बाद शेपिंग न्यू फ्रंटियर्स। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं इकोनॉमी को कैसे आगे लेके जाएंगे, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की, डेवलपिंग न्यू टेक्नोलॉजीज। तो जो इंडियन पीएम का यहाँ पे एड्रेस था वो भी प्राइमरली फोकस था ऑन दीज थ्री पॉइंट्स। पहले तो हमारे प्राइम मिनिस्टर ने ये कहा कि अब समय आ चुका है कि कोरोना वायरस खत्म होने के बाद हम लोग लॉन्च करें एक ग्लोबल इंडेक्स, G20 लॉन्च करें एक ग्लोबल इंडेक्स। जिस तरीके से आपको पता होगा ग्लोबल करप्शन इंडेक्स होता है, ease of doing business index होता है, उसी तरीके से पीएम मोदी ने यह कहा कि G20 कंट्रीज को मिलकर बनाना चाहिए एक नया ग्लोबल इंडेक्स जो फोकस करेगा इन की एलिमेंट्स पर, creation of vast talent pool, जो हमारी मासेज है, आबादी है, उनको हम किस तरीके से स्किल कर पाएं, कौन सा देश इंश्योर कर रहा है कि टेक्नोलॉजी सोसाइटी के हर सेगमेंट तक पहुंच रही है, ट्रांसपेरेंसी किस कंट्री में ज़्यादा है सिस्टम ऑफ गवर्नेंस में। उसके अलावा ये सब तरक्की करते वक्त एनवायरनमेंट का भी कौन सा देश ध्यान रख रहा है। अब यहाँ पे मैंने सोचा कि देखिए आइडिया सुनने में इनिशियली काफ़ी अच्छा लगता है, मगर हमको ये भी सोचना होगा कि इस इंडेक्स में इंडिया की रैंक क्या आएगी, क्योंकि मोस्ट प्रॉब्ली यहाँ पर जो G20 कंट्रीज़ हैं इनको ही रैंक किया जाएगा। अगर ग्लोबली भी हम रैंक करते हैं तो इंडिया की रैंक इस टाइप के इंडेक्सेस में काफ़ी कम आती है, मगर रैंक कहाँ पे आई है उससे ज़्यादा मोटिवेटेड या फिर डीमोटिवेटेड नहीं होना चाहिए, फोकस होना चाहिए ऑन कांस्टेंट सेल्फ इंप्रूवमेंट। मगर ऑब्वियसली ये इंडेक्स बनने में दो से लेकर तीन साल लग जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे हम बात कर रहे हैं पोस्ट कोरोना वर्ल्ड की, और कोरोना पेंडेमिक लग रहा है कि बहुत ही जल्दी खत्म होने वाला नहीं है। इस सब के अलावा पीएम मोदी ने यहाँ पर यह भी कहा है कि दुनिया का आज के समय काफ़ी फोकस है कैपिटल और फाइनेंस पर, मगर हम ये फोकस नहीं करते कि जो वास्ट ह्यूमन टैलेंट पूल हर कंट्री में मौजूद है उसे हम स्किल कैसे करें, उसे रीस्किल कैसे करें। तो ये इंडिया की एक बहुत ही बड़ी एक प्रॉब्लम है। बहुत बड़ी आबादी है, बहुत से लोग हैं, मगर इस बहुत बड़ी आबादी में बहुत ही लिमिटेड लोग हैं, बहुत कम लोग हैं इन परसेंटेज जो आज के समय प्रॉपरली स्किल्ड हैं, जो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी की जॉब्स को हैंडल कर पाएं। तो उनको स्किल करना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और पीएम मोदी ने भी यहाँ पर यह बात उठाई ना, क्या ये बात उठाने से G20 कंट्रीज कुछ करती है? देखिए ज़्यादातर कुछ इनिशिएटिव यहाँ से निकलता नहीं है, बस ये बातें डिस्कस की जाती हैं, दोहराई जाती हैं, और धीरे धीरे आने वाले कुछ सालों में कंट्रीज एक पॉलिसी बनाती है और फिर उसका कुछ इंपैक्ट देखने को मिलता है। So it is a very slow process. Now इस सब के अलावा पीएम मोदी ने यहाँ पर यह भी कहा कि अब समय आ चुका है कि कोविड काल को देखते हुए कि G20 का एक वर्चुअल सेक्रेटेरिएट भी हो, तो मतलब कि एक वर्चुअल हेडक्वार्टर्स हम G20 का बना सकते हैं, और यहाँ पे जो भी G20 के पास समिट्स हुए हैं उसकी एक डॉक्यूमेंट रिपोजिटरी भी होगी। तो ये काफ़ी अच्छा आइडिया है। I am sure G20 countries in the next few years इस पर भी काम करना स्टार्ट करेंगी। इस सब के अलावा पीएम मोदी ने यहाँ पर कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक को कहा है कि ये टर्निंग पॉइंट है in the history of humanity और सबसे बड़ा चैलेंज है जो दुनिया फेस कर रही है आज के समय द्वितीय विश्व युद्ध के बाद। तो ये जो स्टेटमेंट है again by Donald Trump, PM Modi, ये बहुत ही ज़्यादा बड़ी स्टेटमेंट है। आपको याद रखना होगा कि वर्ल्ड वॉर टू में यूरोप का नक्शा चेंज हो गया था, मिलियंस मारे गए थे और एटॉमिक बॉम्ब भी गिराए गए थे। तो कहा जा रहा है कि कोविड नाइन्टीन उसके बराबर ही है, एक्चुअली कुछ मायनों में उससे भी ज़रा बड़ा है, क्योंकि अब धीरे धीरे देखने को मिल रहा है कि कोविड नाइन्टीन की वजह से जो लॉकडाउन हुए हैं, जो इकोनॉमिक एक्टिविटी काफ़ी हद तक कम हो गई है, इसका इम्पैक्ट बहुत ही खराब होगा। रिसेंटली वर्ल्ड बैंक ने यह स्टेटमेंट दी है कि 150 मिलियन मतलब कि 15 करोड़ लोग दुनिया भर में एक्सट्रीम पावर्टी में धकेल दिए जाएंगे। एक्सट्रीम पावर्टी का मतलब ये होता है कि हो सकता है कि खाने को भी ना मिले, वो भूखे मर जाएं। ये आप देख पाएंगे वर्ल्ड बैंक की ऑफिशियल रिपोर्ट है, COVID nineteen to add as many as 15 crore to extreme poor by 2021। तो दुनिया में पावर्टी, भुखमरी ये सब बढ़ने वाली है। और अभी भी प्रॉब्लम ये है कि कोई भी इंटरनेशनल ग्रुप, चाहे वो जी सेवन हो, चाहे वो ब्रिक्स हो या फिर इवन G20 हो, इस इशू को लेकर कोई कंक्रीट स्टेप नहीं उठा रहा। हर कंट्री आज के समय चिंतित है सिर्फ अपने बारे में, अपने लोगों के बारे में। जो बहुत से छोटे देश हैं अफ्रीका में, इवन साउथ ईस्ट एशिया में, साउथ एशिया में, उनके साथ क्या होने वाला है आने वाले एक साल में, उसके बारे में कोई भी प्रॉपर स्टेप किसी भी ग्रुप ने नहीं लिए। और जो मैं यहाँ पे कह रहा हूं आप समझ पाएंगे अगर आप पढ़ोगे G20 summit का डिक्लेरेशन। डिक्लेरेशन क्या होता है? डिक्लेरेशन मैंने आपको पहले ही बता रखा है, एक डॉक्यूमेंट होता है जो रिलीज किया जाता है समिट के बाद कि सारे देश मिलकर इन पॉइंट्स पर सहमत हैं कि G20 कंट्रीज के ये विचार हैं इन टॉपिक्स को लेकर। अब देखिए यहाँ पे जो हाईलाइट्स हैं इसमें ये कह रहे हैं कि G20 कंट्रीज लीड करेगी वर्ल्ड को इन पोस्ट कोविड नाइनटीन एरा। अब ये कैसे होगा, किस तरीके से ये लीड करेगी, इसके बारे में कोई प्रॉपर जानकारी है नहीं, ना कोई प्रॉपर स्टेप है। वैक्सीन को लेकर भी G20 ने कुछ खास कहा नहीं है, तो यहाँ पे मैं कहूँगा कुछ प्रॉपर स्टेप्स लिए नहीं गए। हाँ, एक स्टेप ये है कि कई देश जो आज के समय कर्ज के तले दब गए हैं उनकी G20 कंट्रीज हेल्प करेगी। उसमें से एक लकी देश है पाकिस्तान। आपको पता होगा कि G20 कंट्रीज ने ये डिसाइड किया है कि debt service suspension initiative start किया जाएगा। इसके अंडर क्या होगा कि कई कंट्रीज को आज के समय जो उधार के पैसे वापस देने हैं उनको मिलेगा कुछ रिलीफ। किसी का उधार ऑल टुगेदर माफ नहीं होगा, जो उनको रीपेमेंट करनी है उसमें उनको कुछ महीनों का टाइम मिलेगा और कुछ ग्रेस पीरियड भी यहाँ पे उनको मिलेगा, जिससे वो आराम से रीपेमेंट स्टार्ट कर दें अपने लोन्स की। और ये है सिर्फ गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट लोन के लिए, ठीक है, जो प्राइवेट कंपनीज के लोन है वो यहाँ पे कवर नहीं होते। तो पाकिस्तान को यहाँ पे सीधा रिलीफ मिला है 800 मिलियन डॉलर्स का। ये पैसे पाकिस्तान को मिल नहीं गए, इतने का उधार पाकिस्तान को वापस चुकाना था इंटरेस्ट के साथ, और भी वेरियस इन पे ऑब्लिगेशंस थी, तो इतने तक का इनको रिलीफ मिल चुका है। नाउ क्या पाकिस्तान की इकोनॉमी इससे रिवाइव हो जाएगी? नहीं, 800 मिलियन एक इतना बड़ा अमाउंट होता नहीं है, मगर डेफिनेटली कुछ ना होने से बेहतर यही है कि पाकिस्तान को यहाँ पे रिलीफ मिले। और क्या पाकिस्तान को अकेले रिलीफ मिला है? नहीं, ओवरऑल 70 से ऊपर कंट्रीज हैं जिनका डेट फ्रीज कर दिया गया है, डेट रीपेमेंट फ्रीज कर दी गई है, और ये सब किया गया है G20 कंट्रीज के सर्वे सस्पेंशन इनिशिएटिव के अंडर। नाउ क्या इस इनिशिएटिव से हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि जो ग्लोबल पावर्टी राइज होने वाली है उसमें कुछ रुकावट आएगी? ऑब्वियसली नहीं। ये ठीक है गवर्नमेंट्स को कुछ इससे कुशन मिलेगा, मगर जो रिक्वायरमेंट है उससे हम आज भी काफ़ी ज़्यादा पीछे हैं। उसके अलावा आप अगर देखें तो एक इन्होंने इनिशिएटिव शुरू किया है G20 anti corruption ministerial meeting, जो पहली G20 anti corruption ministerial meeting होगी ये होगी saudi arabia में, और यहाँ पे फोकस किया जाएगा कि G20 कंट्रीज किस तरीके से जो करप्शन है ये कम कर सकती हैं। इसमें इंडिया और चाइना को काफ़ी काम करना होगा, क्योंकि ग्लोबल करप्शन परसेप्शन इंडेक्स 2019 के हिसाब से इंडिया की रैंक थी 80 और चाइना की भी यहाँ पे रैंक है 80। और बाकी कंट्रीज को भी आप अगर देखो तो इंडोनेशिया 85, G20 कंट्रीज में बहुत से देश हैं जहाँ पर करप्शन एक मेजर इशू है, तो हो सकता है कि करप्शन को कैसे कम करना है उसको लेकर यहाँ पे कुछ इनोवेटिव मेथड्स डिस्कस किए जाएं। फिर इसके अलावा यहाँ पे इन्होंने देखो बहुत ही वेग बातें करी हैं कि लेबर मार्केट को हम हेल्प करेंगे, कैसे करेंगे, कब करेंगे, कोई प्रॉपर इस पर अनाउंसमेंट है नहीं। बस ये है कि हम जानते हैं कि लेबर मार्केट को सपोर्ट करना इंपॉर्टेंट है ड्यूरिंग कोविड नाइन्टीन, तो हम इस पर काम करेंगे। अर्ली चाइल्ड एजुकेशन की जो फंडिंग है ये हम इंप्रूव करेंगे। फिर यहाँ पे इन्होंने कहा है कि we endorse circular carbon economy, ये काम करता है under four R framework, reduce, reuse, recycle और रिमूव। फिर फाइनली यहाँ पर बात करी गई है विमेन की कि ऑब्वियसली सिंस कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक में बहुत ही मेजर जॉब लॉस हुआ है बिकॉज ऑफ लॉकडाउन्स और इकोनॉमिक एक्टिविटी काफ़ी हद तक रुक गई है, दुनिया भर में ये हुआ है, तो इससे काफ़ी बुरी तरीके से इम्पैक्ट होंगी विमेन, चिल्ड्रन, तो उनकी हेल्प के लिए भी G20 इन द फ्यूचर कुछ इनिशिएटिव लेगा। नाउ अगेन क्या इनिशिएटिव लेंगे, कोई फंड बनाए जाएंगे, कितना उसका इम्पैक्ट होगा, ये प्रॉपरली डिस्कस नहीं किया गया। सो, वापस आते हैं हम लोग अपने क्वेश्चन पे कि 2020 G20 riyadh summit का थीम क्या है। थीम यहाँ पर डी ग्लोबल इकोनॉमिक रिकवरी नहीं है, सही आंसर यहाँ पे है A realising opportunities of the twenty first century for all. यहाँ पे आप देख पाएंगे G20 summit का थीम बहुत ही इंपॉर्टेंट है for exam perspective, make sure that you remember it. So इसी के साथ वीडियो करते हैं खत्म। उम्मीद करता हूँ काफी कुछ आपको जानने को मिला होगा। Thank you for listening and as always God bless you all.